अगर आप एक बिजनस को राइट डिरेक्शन में ले जाना चाहते हैं, किस तरीके से सेल्स पिच करनी हैं, और किस तरह से डील क्लोज करनी हैं, बहुत सारे बायर्स आपके पास होंगे, बहुत पैसा आप बनाएंगे, नेम, फेम और ब्रैड आप क्रियेट कर लेंगे. अगर बिजनस को देखने के बाद ना, एक युवा के मन में एक विचार आता है, कि हर बिजनस करना बहुत बढ़ी है, ना किसी के अंतरगत काम करना है, ना ही कोई टाइम की बाउंडेशन है, और पैसा भी बहुत अदिकोगा, जॉब में तो प्रॉब्लम क्या, एक लिमिटेड सेलरी है, बाउंडेड टाइम है, और दूसरे की गाइडेंस के अंतरगत और लीडर्शिप के अंतरगत मुझे का करना पड़ेगा, मैं अपने जीवन को वैसे ही नहीं जी पाऊंगा, जैसे मैं जीना चाहता हूं, तो यह तो बहुत अच्छी बात है, कहते हैं कि एक ग्लैमर साइड ऑफ बिजनस है, जिसको देख कर लोगा, करशित होते हैं और डिसाइड कर लें थे कि मुझे बिजनस कर करें और अपने बिजनस को ठीक तरीके से एस्टबलिश करें, तो हम बात करेंगे डार्क साइड ऑफ बिजनस और प्रोफेशन, नमबर वन, अगर आप एक किसी भी चीज़ में एक्सपर्ट हैं, और आप ये सोचती कि एक्सपर्टीज मेरी इतनी हैं कि मैं दूसरे के काम कर रहे होते हैं, तो उनको लगता है, मैं नया प्रोड़क्त डिजाइन भी कर लेता हूं, नई प्रोड़क्त की मैनेफ़क्टरिंग भी कर लेता हूं, तो मैं क्यों आपना बिजनस दू कर लूँ, या आप एक अच्छे शेफ हैं, आप सोचती हैं, कि मैं इतना चाख बनाता हूं और लोग मेरे खाने को पसंद करते हैं तो मैं जॉब करने के अलावा खुद का अपना रेस्टोर खोल लेता हूं या आप अच्छे डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, चार्टर अकाउंट हैं आर्केटेक्ट हैं और आप किसी कंपनी के अंतरगत काम कर रहे हैं अपनी प्रोफेशनल सर्विसेज को दे रहे हैं और आपको लगता है कि मैं इस प्रोफेशन को अपना बिजनस बना लूँ तो शायद मैं ज़्यादा पैसे कमा सकता हूं या आप अच्छे सेल्समेन हैं बहुत सारे बिजनस में अच्छे सेल्समेन होते हैं उनके मन में भी यह प्रश्ण होता है और मैं अच्छा बेच सकता हूं तो क्यों ना बुझे अपना ही बिजनस कर लेना चाहिए तो फ्रेंड्स यहाँ ज़रूरत है आपको बिजनस की डार्क साइड को समझने की क्योंकि अगर आप यह बात ठीक से समझ लेंगे तभी आप सही तरीके से निर्ने ले पाएंगे कि आपको जॉब करनी है बिजनस का शुबारम करना है क्यों? क्योंकि जब आप एक बिजनस का शुबारम करते हैं start starts with energy, motivation, hope, faith and trust. आपको जब भी एक business का शुबारम करना होता ना और करने का निर्णे आप लेते हैं और करना शुरू कर देते हैं तो आपके अंदर एक अच्छे energy होती है, motivation होता है, hope होता है, faith होता है और आपको एक trust होता है कि आपका जो product या service आप देने वाले हैं बिजनस का शुबारम करते हैं, कभी ऐसा देखा गया है कि आपके मन में बिजनस चलेगा ही नहीं और आप बिजनस शुरू कर लें confidence यह कहता है कि हाँ भया यह तो धमाका करेगा और इसी बिजनस को मुझे करना है और इसी में मुझे अपनी life को set करना है आपको लगता है कि आप एक create करेंगे क्या massive sale आप जब काम करेंगे नो तो इतनी sale होगी जितनी sale किसी competitor के आज तक नहीं हुई है बहुत सारे buyers आपके पास होंगे, बहुत पैसा आप बनाएंगे name, fame और brand आप create कर लेंगे इनी सभी positive उमीदों को देखते हुए एक व्यापार का शोबारम करता है या एक startup business का startup शुरू करता है लेकिन हमेशा ऐसा होता नहीं है, कई बार क्या होता है कि इस energy के साथ जब आप काम करना शुरू करते हैं तो market की result वो नहीं आते जो results आपने सोचे हुए होते हैं या आपके वाज इतना finance होता है वो इतना enough नहीं होता है कि उस finance के बहाब पर आप business को run कर पाएं और जब तक business loss में चल रहा होता है एक समय ऐसा आता है कि आप business का wind up करने का समय आ जाता है अब ये business wind up क्यों होते हैं क्यों कहते हैं कि अब business हमारा wrap up हो गया number one many things are wrong before you get few things in right direction क्या होता है कि बहुत बार ये देखा गया है कि जब तक हम सही direction में पहुंचते हैं उससे पहले बहुत सारी चीज़ें हमारी गलत हो चुके होती है जैसे आप production कर रहे हैं तो starting का material वो scrap हो जाता है जिसकी वएसे metal waste हो जाता है या आप manufacturing setup लगाते हैं तो कई बार गलत machinery आ जाती है गलत raw material आ जाता है sale करने निकलते हैं तो marketing करने पड़ती है और marketing की right strategy नहीं होती जिसकी वएसे नई leads नहीं आती है और आपका motivation हो down हो जाता है जब तक आपके खर्च लगातार बढ़ते रहते हैं जिसकी वएसे कहा जाता है कि बहुत सारी चीज़े ठीक होने से पहले बहुत सारी चीज़े गलत हो जाती है जिसकी वज़ा से आपके साथ एक problem होती है क्या आप survive करना शुरू कर देते हैं emotionally, mentally, physically और financially और ध्यान रखेगा जो लोग financially जितनी जल्दी survival को take over नहीं कर पाएंगे वो जल्दी wrap up हो जाएंगे and you think to wrap up early stage आप early stage पर ही अपने business को wrap up कर देते हैं क्योंकि सारी चीज़ों को ठीक होने में समय लगता है पर उस अवधी के लिए आपके पास समय नहीं होता क्योंकि आपके पास lack of fund होता है जिसकी वज़े से आपका business wrap up हो जाता है अब समझने वाली बात है कि आप उस business के expert थे या उस product के या उस service से related काम के expert थे उसके बाद भी आपका business wrap up हो गया तो ऐसा क्या कारण रहा कि जिसकी वज़े से आप business में fail हो गए जयान रखेगा दो तरह की business knowledge होती है एक को बोलते हैं domain knowledge और दूसरी होती है functional knowledge और domain knowledge का मतलब है कि आप जो काम करते हैं उस subject के आप masters हैं लेकिन उस subject के masters होने से business के masters आप नहीं बन गए जैसे आप अच्छी sales कर सकते हैं तो you are master in sales आप अच्छा product design करते हैं you are expert in designing best product आप अच्छे से किसी को services देते हैं तो you are expert in providing best service लेकिन service पर client को लाने के लिए या product पर client को लाने के लिए आपको बहुत बड़ा business setup की knowledge होनी चाहिए और उसका मतलब है कि आपको functional knowledge होनी के जरूरत है what to do, when to do, how to do and how to grab business ये आपको पता होनी की जरूरत है आपका business wind up हो जाता है क्योंकि कई बारे देखा गया है कि best quality product या service होने के बाद भी जिसमें आप बहतरीन expert हैं वो एक successful business create नहीं करता कारण क्या है you are expert in domain knowledge but you are not expert in functional knowledge business में success हासिल करने के लिए आपके पास domain knowledge हो या ना हो लेकिन आपके पास functional knowledge होना जरूरी है क्योंकि अगर आपके पास बहतर functional knowledge है ना तो domain expert तो आपको आसानी से मिल जाएंगे अब समझने वाली बात यह है what you need to know आपको क्या ऐसी बाते हैं जो जाननी चाहिए अगर आप एक domain के expert है और business को next level ले जाना चाहते है या start करना चाहते है और start करने का उसमें सफलता आसिल करना चाहते है तो सबसे पहली बात है right planning and designing of financial viable business model कोई फरक नहीं पड़ता क्या product expert है या नहीं लेकिन अगर आप एक business को right direction में ले जाना चाहते हैं तो आपके पास सही planning होनी चाहिए financial viability होनी चाहिए कि इस business को शुरू करने में मुझे कितना gas station period लगेगा मतलब कितनी समय अबदी में तो business set होगा फिर कितने समय तक आप break even तक आएंगे no profit no loss क्योंकि business शुरू करते ही पहले दिन से बढ़ा रही venue नहीं आएगा तो कितना समय अबदी लगेगा मुझे no profit no loss पर जाने के लिए पूरे business का operational cost क्या होगा और कब मैं अपने product को market में launch करने के बाद operational cost को cover कर लूँगा और कब मेरा business अच्छे profit पर आएगा अगर ये financial viability का plan आपने design नहीं किया है तो कितने भी आप expert हों आपका business fail होने की संभाव नहीं है next demographic and psychographic profile of your customer आपने product तो अच्छा बना लिया लेकिन उस product का right buyer कौन है उसके लिए जुरूरी कि आपको demographic और psychographic profile अपने customer की पता हो अगर ये नहीं पता है तो मैंने एक वीडियो दिया हुआ है कि बेहतर customer कैसे ढूंडे आपके business में सही ग्राक कैसे मिलेगा उसको आप ज़रूर देखें कि आपका right buyer कौन है ताकि आप product या service उस customer तक पहुँचा सके और अच्छे से sales grab कर सके next right marketing strategy to generate lead for business friends अगर आप blind marketing करेंगे ना कि आप marketing में पैसा लगाए जा रहे हैं कहीं से result आ रहा है कहीं से नहीं आ रहा तो जहां से result नहीं आ रहा वहाँ पैसा waste हो रहा है आपको ज़रूरत आपके business की right marketing strategy को जानने की कि सही तरीके से विग्यापन कैसे करें या marketing कैसे करें या advertisement कैसे करें ताकि जाला सता leads आए और business में conversion अच्छा है उसके बाद strong follow-up process and strategy आपके पास lead तो generate हो गई लेकिन follow-up का system आपका best नहीं है तब भी आप ज्यादा अच्छा business नहीं कर पाएंगे यह बहुत बड़ी dark side of the business है और systematic sales process to close the deal problem क्या है lead बहुत सारे लोग generate कर लेते हैं पर उनको यहीं नहीं पता कि client के साथ सही तरीके से deal को close कैसे करना है मतलब किस तरीके से product pitch करना है किस तरीके से sales करनी और किस तरए से deal close करनी है और deal close करने के बाद process management आपके business को ठीक तरीके से चलाने के लिए क्या-kya processes है मतलब lead generation का process, production का process, sales का process, marketing का process explodes, promotion का process उसके अलाबा after sales का प्रोसेस सारा का सारा process management आपको जानने की बहुत ज़रूरत है after sales management आपने sales तो कर दी लेकिन उस sales को करने के बाद product का consumer के पास तक पहुंचना और after sales service देना भी बहुत बेतरीन role play करता है किसी business की सफलता के लिए और साथ-साथ inflow and outflow management of fund अगर आप ठीक तरीके से inflow और outflowat को manage नहीं कर पाएंगे न तो कहीं न कहीं business problem में आने के संभावना की और बढ़ता जाएगा तो आपका कितना पैसा आ रहा है कितना पैसा जा रहा है कितना पैसा liquidity में आपके पास है और कितना पैसा अगली समयवधी के लिए आपके पास होना चाहिए यह सारा system भी आप को समझना होगा तभी आपकी domain knowledge आपकी function knowledge में के साथ मिलकर आसानी से एक बहतर business create कर पाएगे उसके बाद team management कहते हैं कि दुनिया का बहतर से बहतर business fail हो जाता है अगर सही तरीके से team perform ना करे आप business में lead generate करने के लिए sales generation के लिए बहुत अदी खरचा तो कर सकते हैं पर उस ख इतर team की design करने की ताकि आप बहुत अधिक पैसा कमा पाएं और अपने business को next level पर ले कर जा सके हैं फ्रेंच किसी भी business को next level पर ले जाने के लिए ना domain knowledge के साथ साथ functional knowledge होना जरूरी है तो आपको जरूरत होगी सही guidance की सही coaching की सही mentorship की या सही consulting की अब सही consultant guide mentor या ठीक तरीके से advice करने वाला advisor आप कैसे select करें उसके लिए वीडियो जरूर देखें यहां पर आप समझ पाएंगे कि आपके business के लिए कौन सा व्यक्ति किस चीज़ के लिए best है कोई भी informative वीडियो मिस ना उसके लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को जरूर प्रेस करें ताकि वीडियो का notification सबसे पह आईश्वरी आपके सुनरे बविश्य की कामना करता हूं जय हिंद जय भारत